नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर नेहाजन, मेरे चैनल समाधान होमेपेथी में आपका स्वागत करती हूँ तो दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक कॉमन प्राब्लम जिसे हम एकने वोलते हैं इसके बारे में तो ये एकने क्यों होता है? क्या इसके कारण होते हैं? कैसे हम इसको ठीक कर सकते हैं? क्या हम इसे प्रिवेंट करने के लिए कर सकते हैं? और कौन से हम होमेपेथिक मेडिसन का इस्तमाल करें? सब से पहले acne होता क्यों है acne जो होता है by severe cancer gland का infection और inflammation के कारण होता है acne के risk factors क्या क्या है तो acne जो होता है by 13 से 14 साल के लोगों में common होता है youngsters में होने वाली common problem है क्योंकि जब young age में hormonal imbalance का problem होता है girls औब boys दोनों में ही है problem होता है इस कारण से बहुत अधिक अखने होते हैं सेकंड वाइली स्किन भी इसका एक कारण होता है दोस्तों इसके में जब वाइल ज्यादा सीक्रेट होता है तो इसके कॉंटेक्ट में जब डर्ष्ट, डर्ट ये सब चीज़े आती है तो इसके कारण से भी फिमपर्स हो जाते हैं दोस्तों तीसरा एक बहुत बड़ा कारण डेंडरप भी होता है इसको हम अक्सर अवाइड कर देते हैं लेकिन जब सिर में डेंडरप बहुत अधिक होता है तो commonly blackheads or whiteheads को ये जन देता है अंतिम कारण होता है कई की बार हम बहुत अधिक वैली foods खाते हैं या कई बार हमारे पेट में digestive problem होती है constipation से हम सफर करते हैं इन सब कारण से भी pimples हो जाते हैं एक बहुत ही कम लेकिन फिर भी कई बार genetically हो जाता है किसी के parents को बहुत अधिक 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 होते हैं तो उनके बच्चों को भी acne की problem बहुत ही common हो जाती है एवं अंतिमें एक कारण होता है कि कई लोगों को इसको squeeze करने की आदत होती है जब हम बार बार उसको press करते हैं तो नए नए pimples और अधिक हो जाते हैं एवं जो लोग बहुत अधिक marketed food वगरा खाते हैं मैदे से बने items खाते हैं उनको भी pimples की problem बहुत common हो जाती है इसके अलबा देखते हैं दोस्तों ये कितने प्रकार के होते हैं कितने types के होते हैं ये 5 type के होते हैं सबसे पहले white heads then black heads then deep cysts, acne and tumorous pimples सबसे पहले देखते हैं white heads के बारे में इसके नीचे छोटे छोटे से pimples होते हैं जिनमें कील निकलती हैं इनको दोस्तों हम white heads बोलते हैं second black heads जब यही white heads थोड़ा सा उपर की तरफ आने लगते हैं और dashed और बाहर ear के contact में आने पर यह black color में convert हो जाते हैं तो इनको हम black heads कहते हैं इसके अलाबा third होता है acne जब sebaceous gland में infections होने लगते हैं तो होता है acne का जन्व इसके अलाबा सबसे अंत में होता है deep cyst जब infection और ज़्यादा बढ़ जाता है तो cyst formation होने लगता है इसमें pulse accumulate होने लगती है एबं लाश्ट में हम देखते हैं tumorous pimples कुछ pimples tumor जैसे होते हैं nose जैसे होते हैं गठान जैसे जो की skin पर commonly ऐसे बने रहते हैं इन pimples को हम बोलते हैं tumorous pimples तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि इन pimples से हम कैसे बच सकते हैं चहरा पॉंशने का टॉबिल जिससे हम चहरा बाइप करते हैं उस टॉबिल को separate रखें body के टॉबिल से चहरे को दो से तीन बार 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 होते रहें जिससे कि उसमें wild deposit ना हो थर्ड होता है कि अगर हमें कोई period से related problem है तो हम उसको ठीक करें गायनिक को proper दिखाएं फोर्थ होता है दोस्तों हमको बार बार अपनी skin को touch नहीं करना है क्या होता है जब हमारी skin में बार बार कोई problem हो जाती है और वो reinfection को create करते हैं और दोस्तों क्या होता है जो blackheads और whiteheads होते हैं और लंबर टाइम तक अदर बने रहते हैं तो इनके कारण पिंपल्स हो जाते हैं और जैसे हम देखें कि कील को अगर लंबर टाइम तक अंदर रखा जाए और बाल में बाहर निकालते हैं तो उसमें क्या होता है दीबाल में हमारे होल हो जाता है छेद हो जाता है गड़्ध हो जाता है वैसे ही सीम लंबर टाइम तक blackheads और whiteheads बने रहते हैं तो उसके कारण acne scar की problems बहुत commonly हो जाती है तो दोस्तों अब हम देखते हैं इनकी homeopathic medicines के बारे में तो सबसे पहले medicines आती है Pulsitilla, Pulsitilla एक female medicines है तेकिन मेर्स पर भी यह बहुत अच्छा काम करती है इसके patient को थोड़ा रोना रोना आता रहता है बहुत emotional type of patients होता है हलके से पक रहे हों पिंपल्स तब हम Pulsitilla यूज कर सकते हैं Second Antim Crude इसका Antim Crude 200 इसमें जो टंग होती है patient की वह white coated होती है एबं patient को अधिकांसता पेट से संबंदित problems होती है और blackheads के लिए बहुत अच्छी medicine है इसकी हमको अगर गोली में ले रहे हैं तो 6-6 गोली दिन में 3 बाल लेना है और अगर हम moon में ले रहे हैं तो 2-2 moon दिन में 3 बाल लेना है Third medicine आती है Natramure Natramure 200 oily skin के लिए बहुत अच्छी medicine है इसकी भी हमको 2-2 moon दिन में 3 बाल लेना है चौती medicine आती है काली ब्रूम यह भी blackheads और whiteheads की बहुत अच्छी medicine है और इसकी भी हमको 2-2 moon 3 बाल लेना है Radium Brometum सबसे अंतिम medicines है इसमें क्या होता है cluster of pimples हो जाते हैं और skin काफी oily होती है और यह blackheads whiteheads की बहुत अच्छी medicine है इसको हम 2-2 moon 3 में 3 बाल ली सकते हैं तो दोस्तों होमेपाथी में बहुत सारी medicines है जो pimples के लिए बहुत अच्छा work करती है अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि pimples के जो गड़े होते हैं वह हम कैसे ठीक कर सकते हैं हमेपाथी के दौरा बिना हम कोई laser कराए हुए तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लटा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं अगले वाद